हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आज हमारा सोर्सेज ऑफ एनर्जी का लास्ट टॉपिक है। मींस इस टॉपिक के बाद आपका जो फिज़िक्स पोर्शन है, वो जो फिज़िक्स पोर्शन जो फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट वालों का है वो जो है कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, अभी तक सोर्सेज ऑफ एनर्जी में हम कन्वेंशनल कर चुके हैं, नॉन कन्वेंशनल का भी हमारा हो चुका है एक्सेप्ट सोलर एनर्जी। सो आज के लेक्चर में हम सोलर एनर्जी को कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे एंड विद this आपका जो टॉपिक है, आपका जो फिजिक्स पोर्शन है फाइनेंस वालों का, वो कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, सो स्टार्ट करते हैं आज का topic, that is solar energy. Solar energy means वो एनर्जी जो हमें सन से रिसीव हो रही है उसको हम सोलर एनर्जी बोलते हैं। ठीक है, और जो एनर्जी हमें सन से मिलती है वो हमें in the form of heat या फिर in the form of light मिलती है। ठीक है, सो हम क्या कह सकते हैं, सो हम बोलेंगे the energy obtained from the sun in the form of heat and light is called solar energy. ठीक है, और सोलर एनर्जी हमें कहाँ से मिलती है? हमें सन से मिलती है। और सन क्या है? हमारा अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी है। ठीक है, सो ये था हमारा डेफिनेशन सोलर एनर्जी का। Then comes the concept of solar constant. अब सोलर कांस्टेंट क्या होता है, इसमें हम देखते हैं कि पर सेकंड पर स्क्वायर मीटर एरिया में, ठीक है, at an average distance between sun and earth कितना अमाउंट ऑफ सोलर एनर्जी जो है हमें मिल रहा है। मैंने क्या बोला, इसमें हम देखेंगे कि एक सेकेंड में एक स्क्वायर मीटर एरिया में, एक सेकेंड में एक स्क्वायर मीटर एरिया में कितना सोलर एनर्जी हमें मिल रहा है, कहाँ पे, at an average distance between sun and earth. ठीक है, सन और अर्थ के बीच में जो एवरेज डिस्टेंस है, ठीक है, उस डिस्टेंस पे एक सेकेंड पे एक स्क्वायर मीटर पे हमें जो सन एनर्जी है, सोलर एनर्जी है, ठीक है, वो कितना मिल रहा है, कितना अमाउंट मिल रहा है, वही हमारा क्या होगा, सोलर कांस्टेंट। ठीक है, क्योंकि जो उसकी डेफिनेशन है थोड़ी ट्रिकी है, बट इसका कॉन्सेप्ट यही है जो मैंने आपको बताया है, ठीक है। अगर आपको कॉन्सेप्ट याद होगा तो आपको डेफिनेशन याद करने में आसानी रहेगी। क्या मैंने बोला कि amount of solar energy received कितना, एक सेकंड में एक स्क्वायर मीटर एरिया पे, कौन से स्क्वायर मीटर एरिया पे, ऐसी जगह जो एवरेज डिस्टेंस है किसका, सन और अर्थ के एवरेज डिस्टेंस में एक सेकंड में एक स्क्वायर मीटर में कितना सोलर एनर्जी रिसीव करता है, वो हमारा बनता है सोलर कांस्टेंट। आई होप आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। Now coming to its definition, क्या लिखा है, the amount of solar energy received per second by 1 square meter area of near earth space means exposed perpendicular to the rays of the sun. हमने यहाँ पे क्या देखना है, वो सन रेज हमने देखनी है जो परपेंडिकुलर उस स्क्वायर मीटर एरिया पे फॉल करेंगी, ठीक है, परपेंडिकुलर रेज याद रखना, at an average distance between the sun and the earth, ये मैंने आपको बताया था, ठीक है। So it is the amount of solar energy received per second by 1 square metre area of the near earth means exposed perpendicular to the rays of sun at an average distance between the sun and the earth is called solar constant, ठीक है। अब इसका फॉर्मूला क्या है, अगर हम डेफिनेशन के अकॉर्डिंग जाएं तो देखो मैंने डेफिनेशन में क्या बोला है कि सोलर एनर्जी रिसीव हो रहा है पर सेकंड पर स्क्वायर मीटर एरिया में, तो इसको हम किस तरह से लिखेंगे, solar constant equal to solar energy कितना रिसीव हो रहा है per unit area and in 1 second, ठीक है। तो इसका एसआई यूनिट क्या हो जाएगा, इसकी वैल्यू सॉरी क्या हो जाएगी, इसकी बेसिकली जो सोलर कांस्टेंट की याद रखना जो वैल्यू होती है वो होती है 1.4 किलो जूल्स, ठीक है। जूल्स इसलिए क्योंकि हमने एनर्जी की बात की है। 1.4 kilo joules per second into metre square, ये कैसे आया, ये किलो जूल्स आया इसका एनर्जी रिसीव्ड का, एरिया का आया मीटर स्क्वायर एंड टाइम का सेकेंड। सो ये इस तरह से है, ठीक है। अब हमें मालूम है कि जो पावर था, पावर क्या था कि हमने कितना वर्क किया कितनी देर में, ठीक है, वर्क अपॉन टाइम टेकन, ठीक है। तो वो किसके बराबर था हमारा, वो था हमारा जूल पर सेकंड के, ठीक है, जूल पर सेकंड के बराबर था। और इसको हम रिप्लेस कर देंगे किससे, जूल पर सेकंड को हम किससे रिप्लेस कर देंगे, किलो वाट से, ठीक है, किलो वाट से हम क्या कर देंगे रिप्लेस, और metre square as it is रहेगा, ठीक है। So it be, so it becomes 1.4 kilo watt per metre square, ठीक है। तो ऐसा यूनिट का ध्यान रखना। सो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा कि किलो वाट कहाँ से आया, ठीक है, क्योंकि पावर था work done upon time taken, और वर्क डन का हमारा ऐसा यूनिट है जूल, टाइम का सेकंड और पावर का वॉट, तो इसको हमने रिप्लेस कर दिया किलो वाट से क्योंकि ये किलो जूल्स था, ठीक है।
सो 1.4 तो वैल्यू आपको याद रखनी है और आगे आपको ऐसा यूनिट का भी इसका ध्यान रखना है, ठीक है। सो ये था हमारा सोलर कांस्टेंट। सो अभी तक हमने देख लिया सोलर एनर्जी की डेफिनेशन एंड सोलर कांस्टेंट का कॉन्सेप्ट भी हमने देख लिया है। Then हमारा आता है फर्दर सोलर एनर्जी डिवाइसेस, ठीक है। अब हमें सोलर एनर्जी में जो हम नॉन कन्वेंशनल के अंदर पढ़ रहे हैं उसमें हमें सोलर एनर्जी डिवाइसेस भी कवर करनी है, ठीक है। सो देखते हैं हम कि हमें कौन सी कौन सी डिवाइसेस कवर करनी है। एक तो हमें सोलर कुकर के बारे में पढ़ना है, सोलर सेल के बारे में पढ़ना है एंड सोलर वाटर हीटर के बारे में पढ़ना है। सो इनके बारे में हम डिटेल में पढ़ लेते हैं, ठीक है। First comes solar cooker. अब सोलर कुकर क्या होता है? ये कुकर है तो मीन्स ऑब्वियसली हम इसको यूज़ करेंगे फॉर कुकिंग, ठीक है। एंड सोलर मीन्स कि यहाँ पे जो हम हीट एनर्जी हमें मिलता है सन से, क्योंकि हमने देखा था कि हमें सन से हीट एंड लाइट एनर्जी मिलता है। सो जो हमें यहाँ पे सन से हीट एनर्जी मिल रहा है उसको हम यूज़ करेंगे for the purpose of cooking, ठीक है। तो और कैसे करेंगे, हम एक कुकर की हेल्प से, ठीक है। और उस कुकर में जो हम हीट प्रोवाइड करते हैं वो कैसे करते हैं, वो सन की हीट होती है। That's why we use the term solar cooker, ठीक है। It is a device which is used to cook food, ठीक है। इतना समझ आया कि किस लिए यूज़ करते हैं, कुकिंग के लिए यूज़ करते हैं, by utilizing the heat energy radiated by the sun. That's why we call it solar cooker, because we are using here the heat energy which is radiated by the sun, ठीक है। Now coming to the types of solar cooker. Basically solar cooker is of two types, spherical solar cooker and box type solar cooker, ठीक है। बट जो हमें पढ़ना है, हमें बॉक्स टाइप सोलर कुकर पढ़ना है, बट ओवरऑल जो क्या डिफरेंस है इसमें वो मैं आपको बता दूंगी, ठीक है। So this is basically spherical type solar cooker. यहाँ पे जो हम देख रहे हैं ये किसकी शेप है, एक स्फेरिकल टाइप की, ठीक है। So one is spherical type, another is box type, ठीक है। And this is box type solar cooker, ठीक है। अब इसको डिटेल में देख लेते हैं थोड़ा सा। स्फेरिकल में क्या होता है कि यहाँ पे जो हमारे पास ये लगा हुआ है ये होता है हमारा कनकेव रिफ्लेक्टर, ठीक है। ये हमारा कनकेव रिफ्लेक्टर होता है। And on the other hand हम जो बॉक्स टाइप कुकर में यूज़ करते हैं वो हम यूज़ करते हैं प्लेन मिरर। इसको स्फेरिकल इसलिए बोलते हैं क्योंकि स्फेरिकल शेप में है, और इसको बॉक्स टाइप इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये बॉक्स शेप में है। मेन डिफरेंस इसका ये है कि यहाँ पे हम कनकेव रिफ्लेक्टर को यूज़ करते हैं, यहाँ पे हम प्लेन रिफ्लेक्टर को।
अब क्योंकि यहाँ पे हम कनकेव रिफ्लेक्टर यूज़ कर रहे हैं तो ये क्या करेगा, बेटर वे में फोकस कर सकेगा सन रेज को। जो सन रेज आएंगी यहाँ पे उसको ये बेटर फोकस करेगा। यहाँ पे जो भी फॉल करेगी ये एक पर्टिकुलर फोकस पॉइंट पे उसको क्या करेगा, बेटर रिफ्लेक्ट करेगा, जिसकी वजह से क्या होगा, बेटर रिफ्लेक्टर होने की वजह से जो यहाँ पे टेम्परेचर होगा वो ज़्यादा होगा as compare to box type solar cooker में, क्योंकि यहाँ पे हम यूज़ करें प्लेन मिरर, और प्लेन मिरर, प्लेन मिरर जो है वो as compare to concave reflector इतना अच्छे से वर्क नहीं करता, ठीक है। तो इसलिए क्या है, यहाँ पे क्योंकि ये ज़्यादा फोकस्ड होगा तो यहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा होगा एज़ कंपेयर टू जो टेम्परेचर हमें यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। इसीलिए हम क्या करते हैं, जो, अ, कई बार क्या होता है, जो बेकिंग एंड फ्राइंग जो यहाँ पर पॉसिबल नहीं है, बॉक्स टाइप सोलर कुकर में बेकिंग एंड फ्राइंग पॉसिबल नहीं है because उसके लिए ज़्यादा टेम्परेचर चाहिए होता है और वो चीज़ यहाँ पर पॉसिबल है, ठीक है। सो ये था मेन डिफरेंस इन दोनों के बीच में, ठीक है। अब हमें देखना है, पढ़ना है यहाँ पे किसके बारे में, बॉक्स टाइप सोलर कुकर के बारे में, ठीक है। बॉक्स टाइप सोलर कुकर के बारे में हम यहाँ पे पहले देखेंगे कि हमें क्या-क्या जो है, अ, मटीरियल या फिर उसके पार्ट्स कह लो कि क्या-क्या पार्ट्स यूज़ हुए हैं, ठीक है। It consist of rectangular box which is made up of material such as plastic और वुड, ठीक है। ये किसका बना होता है, रेक्टेंगुलर बॉक्स का बना होता है जो प्लास्टिक या फिर वुड का होता है, जैसे कि हमने ये देखा, ठीक है। ये क्या हमारा एक रेक्टेंगुलर बॉक्स, ठीक है। Then next क्या बोल रहा है, box is covered with black sheet और पेंटेड विद ब्लैक कलर। अब जो बॉक्स है हमारा, जिसको अभी हमने देखा, उसको या तो हम ब्लैक शीट से कवर करते हैं या फिर हम उसको ब्लैक पेंट करते हैं। वाई ब्लैक? Because जो ब्लैक कलर है वो एक हीट का, हम उसको बोलते हैं गुड एब्जॉर्बेंट है, वो हीट को अच्छे से एब्जॉर्ब करता है। That's why हम कहते हैं कि गर्मियों में ज़्यादा काले कपड़े नहीं पहनने चाहिए क्योंकि वो हीट को ज़्यादा एब्जॉर्ब करते हैं, ठीक है। और हमें लाइट रंग के कपड़े पहनने चाहिए। रीज़न बीइंग यही कि जो ब्लैक कलर है वो ज़्यादा हीट एब्जॉर्ब करता है। सो, उसी रीज़न की वजह से हम क्या करते हैं, इस बॉक्स को या जिस ये बॉक्स जो हमने सोलर कुकर बनाया है जिसका, उस बॉक्स को या तो हम ब्लैक शीट से कवर करेंगे या फिर ब्लैक पेंट से उसको कलर करेंगे, बाहर की साइड से भी और अंदर के साइड से भी, ठीक है। नेक्स्ट क्या लिखा है, solar cooker are covered with glass plate to trap sun's heat, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, एक ग्लास शीट लगी होती है, ये जहाँ पे ये है ना कुकिंग पॉट्स, इसके ऊपर एक ट्रांसपेरेंट की ग्लास शीट कवर होता है। और इस शीट को हम क्यों रखते हैं, मीन्स हम नॉर्मली भी क्या कहते हैं सिर्फ, अ, कुकिंग पॉट्स रख सकते थे, बट उसको हमने एक शीट से क्यों कवर किया, एक ग्लास की शीट से, प्लेन ट्रांसपेरेंट ग्लास की शीट से कवर क्यों किया? वो इसीलिए किया सो that जो प्लेन मिरर जब सनरेज को रिफ्लेक्ट करेगा यहाँ पे, तो क्या होना चाहिए, हीट तो यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है, रिफ्लेक्ट हो जाएगी, बट हमें क्या करना है, उस हीट को बाहर नहीं जाने देना, बाहर नहीं जाने दें, इसीलिए हम क्या करते हैं, ग्लास शीट को यूज़ करते हैं ताकि सन हीट जो इन कुकिंग पॉट्स पे पड़ रही है, ठीक है, वो क्या हो जाए, हम उसको ट्रैप कर सकें। So in order to trap that sun rays, ठीक है, heat from the sun rays, हम क्या करते हैं, we cover that cooking pots और you can say box with the glass sheet cover, ठीक है, in order to trap the sun heat. और जब हम सन हीट को ट्रैप कर पाएँगे तो ऑटोमेटिकली टेम्परेचर जो है वो इंक्रीज कर पाएगा, ठीक है। सो वही चीज़ लिखी है, solar cookers are covered with black, uh, with glass plate to trap sun's heat. और नेक्स्ट क्या है, and have mirror to focus the rays of the sun and achieve a higher temperature, ठीक है। और इसमें इसके साथ साथ क्या होता है, हमारा एक मिरर होता है ताकि जो सन रेज हैं उसको हम फोकस करवा सकें, ठीक है, कहाँ पे, सोलर कुकर में, ठीक है। हमने देखा ना कई बार, अ, हम वॉच से करते होते हैं, जब सन रेज पड़ती हैं तो वो, अ, कहते हैं, हम, अ, क्लासेस वगैरह में हम करते होते थे कि कह रहे थे लश्कारा मार रही हैं, है ना। तो वो सन क्या कैसे करती थी, जब वो ग्लास से पड़ता था तो वो रिफ्लेक्ट करती थी। तो वही कंसेप्ट है यहाँ पे। यहाँ पे हम प्लेन मिरर को इस तरह से, अ, एडजस्ट करेंगे कि वो जो सन रेज है कहाँ की कहाँ सेंड करेगा, सारी की सारी सन रेज सेंड करेगा उस, अ, एरिया में जिसको हमने ग्लास शीट से कवर किया हुआ था, ठीक है। सो यही थे उसके पार्ट्स, चार पार्ट्स। क्या क्या, एक तो हमें बॉक्स चाहिए, सेकंड उस बॉक्स को हमें ब्लैक चीज़ से कवर करवाना चाहिए, थर्ड थिंग ग्लास शीट से कवर होना चाहिए वो, और फोर्थ हमें प्लेन मिरर चाहिए फॉर रिफ्लेक्शन, ठीक है। सो I hope आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। Then comes the working, ठीक है। वर्किंग इसकी काफ़ी सिंपल है, हम सिर्फ इसको रीड करेंगे और आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। In order to cook food the solar cooker is kept in the sunshine, ठीक है। The reflector of the solar cooker is adjusted in such a way that it faces the sun, ठीक है। हमें रिफ्लेक्टर को मीन्स यहाँ पे किसकी बात हो रही है, प्लेन मिरर की, ठीक है। रिफ्लेक्टर को इस तरह से एडजस्ट करना है कि वो सन की तरफ फेस करे। ऑब्वियसली अगर वो सन को फेस नहीं कर रहा होगा तो वो किस तरह से सन रेज को रिफ्लेक्ट कर पाएगा उस पर्टिकुलर एरिया में। सो फॉर, uh, बेटर रिजल्ट्स हमें क्या करना है, रिफ्लेक्टर को सन रेज की डायरेक्शन में ही रखना चाहिए ताकि वो बेटर रिफ्लेक्ट करे, ठीक है। When the sun rays fall on the reflector तो क्या होगा, it sends them to solar cooker box in the form of strong beam of sunlight, ठीक है। So when sun rays fall on the reflector तो प्लेन मिरर क्या करेगा, it sends them to solar cooker box, ठीक है। कैसे, in the form of strong beam of sunlight, ठीक है। The sun heat rays pass through the glass sheet cover, जो हमने ग्लास शीट कवर की थी ट्रांसपेरेंट, उसके थ्रू वो पास हो जाएगी अंदर और क्या हो जाएगी, एब्जॉर्ब हो जाएगी by the black surface of the cooker box, ठीक है। ग्लास शीट से पास होते हुए वो सन रेज उसको क्या करेगा, वो जो बॉक्स है एब्जॉर्ब कर लेगा, ठीक है। इतना तो हो गया, सन रेज पास भी हो गई और उसको अब्जॉर्ब भी किया ब्लैक सरफेस ने। Once the sun sun heat rays enter the cooker box, एक बार वो कुकर बॉक्स में एंटर हो गई, then किसका रोल आएगा, ग्लास शीट का रोल आएगा। Then the glass sheet cover does not allow them to go back, ठीक है। In this way more and more heat rays of the sun get trapped in the box, due to which the temperature in the solar cooker box rises to about 100 to 140 degrees Celsius in 2 to 3 hours. ठीक है, सो ये उसकी वर्किंग थी। I hope इसकी वर्किंग आपको समझ आई होगी क्योंकि इसकी वर्किंग काफ़ी सिंपल थी, ठीक है। ठीक है, तो बॉक्स टाइप सोलर कुकर में हमने उसके पार्ट्स देख लिए, कुकर के हर एक पार्ट का फंक्शन देख लिया और इसकी वर्किंग भी देख ली। I hope इसकी वर्किंग मैंने काफ़ी इजी वे में लिखी है, आपको अच्छे से समझ आ गई होगी, ठीक है। मैं फिर भी आपको एक डायग्रामेटिकली समझा देती हूँ। ये होता है इस तरह से, सन रेज होंगी, सन रेज इस प्लेन मिरर पे रिफ्लेक्ट, इसमें प्लेन मिरर पे पड़ेंगी, ये प्लेन मिरर इसको क्या करेगा, रिफ्लेक्ट करेगा इस एरिया में जहाँ पे हम खाना बना रहे हैं। जब एक बार सन रेज इस एरिया में आ गई तो इस ग्लास शीट के पास, इस ग्लास शीट को वो पास करते हुए बॉक्स उसको क्या कर लेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा। And once sun rays get absorb by this box, तो ये क्या करेगी, अब ग्लास शीट, अब इस ये ग्लास शीट उसको बाहर नहीं जाने देगी, kind of it's a green house effect, ठीक है। सो ये उसको ग्लास शीट उसको बाहर नहीं जाने देगी और इसकी वजह से क्या होगा, टेम्परेचर ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। Now comes the advantages. Advantages में आ जाएगा it is a pollution free source of energy. जो सोलर एनर्जी है हमारा pollution free source of energy है। Next, next comes the disadvantages. Disadvantage क्या है, that it can't be use for frying और बेकिंग पर्पसेस, ठीक है। मैंने रीज़न आपको पहले ही बता दिया था कि वो बॉक्स टाइप सोलर कुकर में पॉसिबल नहीं है फ्राइंग एंड बेकिंग, क्योंकि यहाँ पे टेम्परेचर उतना ज़्यादा राइज नहीं होता। On the other hand baking and frying is possible in your spherical type solar cooker. Next disadvantage is food can't be cooked at night और on cloudy day. Obviously for cooking a food you need sun, solar energy, ठीक है, you need the presence of sun. तो रात को सूरज नहीं होता तो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि हमें सन रेज चाहिए जो हमें हीट देंगी, और रात के टाइम अगर सूरज नहीं है तो सन तो हीट भी नहीं आएगी, सन रेज नहीं होंगी तो हीट भी नहीं आएगी। And same with the cloudy days, cloudy days में सन तो होगा बट उन, उस सन रेज में इतनी हीट नहीं होगी कि हम खाना बना सकें। So food can't be cooked at night और ऑन क्लाउडी डे, ठीक है। Then comes the solar cell. I hope आपको, अ, जो सोलर कुकर है वो समझ आ गया होगा। The second device is solar cell. Solar cell क्या करता है? Solar cell is a device that converts solar energy into electricity, ठीक है। अब हम देखेंगे कि लास्ट में तो हमने देखा था कि सोलर एनर्जी को कैसे उसमें उसकी जो हीट एनर्जी है उसको हम किस तरह से यूज़ कर रहे हैं। सोलर सेल बेसिकली करता है सोलर एनर्जी को डायरेक्टली कन्वर्ट करता है इनटू इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। याद रखना, जब किसी डिवाइस का नाम पूछा जाए जो डायरेक्टली कन्वर्ट करती है सोलर एनर्जी इनटू इलेक्ट्रिसिटी, वो होती है हमारी सोलर सेल, ठीक है। It is also known as photovoltaic cell. Solar cell को ही हम फोटोवोल्टिक सेल बोलते हैं because it works on the principle, principle of photovoltaic effect, ठीक है। याद रखना, it works on the principle of photovoltaic effect. Photovoltaic effect होता है, इस, it is the basically the, uh, generation of electricity, uh, on exposure to sunlight, ठीक है। So whenever we generate electricity on exposure to sunlight, उसी को हम क्या बोलते हैं, photo electric effect, photo sorry photovoltaic effect, ठीक है, क्योंकि ये सन रे से डायरेक्टली इलेक्ट्रिसिटी बना रहा है, ठीक है। ये वैल्यू बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रख लेना, ठीक है। जो सोलर सेल है, it develops a voltage of 0.5 to 1 volt तक ये वोल्टेज जनरेट करता है and produce about 0.7 watt of electricity, ठीक है। तो आप पेपर में ध्यान से पढ़ना कि क्वेश्चन में क्या पूछा हुआ है, आपसे वोल्टेज पूछा हुआ है या इलेक्ट्रिसिटी की बात की है। अगर वोल्टेज है तो वैल्यू होगी 0.5 टू 1 वोल्ट तक की ही वोल्टेज जनरेट करेगा, और अगर ये पावर की बात करें, इलेक्ट्रिसिटी की बात करें, तो it is about 0.7 watt of electricity.
ठीक है, अब होता क्या है, ठीक है, सोलर सेल को बनाने के लिए हमें किसकी ज़रूरत होती है, हम यूज़ करते हैं सिलिकॉन का। ठीक है, मोस्ट कॉमनली हम यूज़ करते हैं silicon is used for making solar cell. ठीक है, and silver is used for interconnection of the cell in the panel. अभी हम देखेंगे कि पैनल क्या होता है, फिर मैं आपको ये चीज़ समझाऊंगी। ठीक है, सो अभी आप इतना देखो कि सोलर सेल को बनाने के लिए we use silicon. अब हमने देखा कि कैसे जो सोलर सेल है वो कितना कम वोल्टेज और इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है। ठीक है, सो एक सोलर सेल से अगर हम बोलें कि कोई इलेक्ट्रिसिटी की नीड पूरी होगी तो ऐसा नहीं होता। सो हम करते क्या है, हम बहुत सारे सोलर सेल्स को इन अ डेफिनेट पैटर्न क्या करते हैं, फिक्स करते हैं, लगाते हैं। और सोलर सेल किससे बने होते हैं, सिलिकॉन से। ठीक है, और इन सोलर सेल्स को हम आपस में कनेक्ट करते हैं by using a wire of silver. ठीक है, इनको कनेक्ट करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, सिल्वर की वायर। वही मैंने यहाँ पे लिखा है, silver is used for interconnection of the cells in the panel. ठीक है, तो इसी सेल्स के, सोलर सेल के कलेक्शन को हम सोलर पैनल बोलते हैं। ठीक है, जब हम बहुत सारे सोलर सेल्स कनेक्ट करते हैं डेफिनेट पैटर्न, तो वो क्या बनाता है हमारा सोलर पैनल। ठीक है, और ये हम क्यों करते हैं, ताकि हमारी इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड जो है वो पूरी हो सके, because एक सोलर सेल बहुत ही कम वोल्टेज एंड इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता है। और why we use silver, because it is the best conductor of electricity, that's why we use silver for the interconnection of the cells. ठीक है, ठीक है, सो अब देखते हैं सोलर पैनल क्या होता है। ये वही जो मैंने अभी आपको समझाया। When large number of solar cells are combined in a definite arrangement, it forms a solar panel. ठीक है, and the, uh, cells in the solar cell, oh, sorry, the cells in the solar panel are connected with each other by using a silver wire, because silver is the best conductor of electricity. ठीक है, solar cell panels are mounted on specially designed inclined rooftops so that more solar energy is incident over it. तो हम बेसिकली सोलर पैनल्स को एक स्पेशल टाइप ऑफ रूफ में, ठीक है, अ, क्या करते हैं, डिज़ाइन करते हैं। और वो रूफ कैसा होना चाहिए, इंक्लाइंड रूफ होना चाहिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सोलर एनर्जी जो है उस पर फॉल कर सके। अगर वो स्ट्रेट होगा तो इतनी सोलर एनर्जी नहीं पड़ेगी। आपने अगर आपको पता हो कि किस तरह से इंस्टॉल होते हैं तो आप देखना कि कभी वो एक स्ट्रेट ऐसे सिंपल, अ, इंस्टॉल नहीं होते, वो हमेशा ना थोड़ा सा टेढ़ा कुछ एंगल पे ना इस तरह से, कुछ इस तरह से कि एंगल पे ना वो लगाए जाते हैं सोलर पैनल, ताकि जो सोलर एनर्जी है वो ज़्यादा से ज़्यादा इस पे इंसिडेंट हो। वो कभी भी सीधे नहीं रखे जाते, थोड़े से इंक्लाइंड होते हैं वो। ठीक है, Now coming to the advantages of solar cell, पहला आ जाएगा कि इट रिक्वायर लिटिल मेंटेनेंस, ठीक है। Second, no focusing device is required. जैसे हमने देखा कि सोलर, सॉरी, सोलर कुकर में कि हमें एक रिफ्लेक्टर की ज़रूरत होती थी for focusing the sun rays on to a particular area. उस तरह का इसमें चीज़ नहीं है, हमें कोई पर्टिकुलर फोकसिंग डिवाइस की ज़रूरत नहीं है कि हम पर्टिकुलरली सोलर रेज को वहाँ पे फोकस करवा सकें, जैसे हमने सोलर कुकर के केस में देखा था। तो इसी में वैसी कोई ज़रूरत नहीं है। Can be setup in remote areas, ठीक है। हम सोलर सेल को या सोलर पैनल को हम क्या कर सकते हैं, कहीं पे भी सेटअप कर सकते हैं, किसी भी रिमोट एरिया में हम सेटअप कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए कुछ पर्टिकुलर कोई अलग से इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत नहीं है, हम इसको रूफ टॉप्स पे भी क्या कर सकते हैं, लगा सकते हैं, ठीक है। अभी हमने देखा ना कि उनको रूफ्स पे लगा सकते हैं, ठीक है। And it is environment friendly, ठीक है। इसको लगाने से कोई भी किसी भी तरह का पोल्यूशन वगैरह क्रिएट नहीं होता, तो ये काफ़ी इन्वायरमेंट फ्रेंडली भी होता है, ठीक। डिसएडवांटेजेस के बारे में ऑफ this solar cell और पैनल, इट इज़ एक्सपेंसिव। पहली बात, पहला डिसएडवांटेज क्या है कि ये एक्सपेंसिव होता है। क्यों? क्योंकि हमने देखा सोलर पैनल में we use silver wire for connecting the solar cells, so we know कि सिल्वर इज़ कॉस्टली, ठीक है। सो दैट्स वाई वी से कि ये जो है एक्सपेंसिव होता है, ठीक है। सेकेंड डिसएडवांटेज है कि इस एफिशिएंसी इज़ लो। हमने देखा कि किस तरह से सोलर सेल जो है आ, कम इलेक्ट्रिसिटी एंड प्रोड्यूस करता है, तो हम कह सकते हैं कि इसकी जो एफिशिएंसी है वो क्या है, कम है। And initial cost of installation is quite high, जिसकी इनिशियल कॉस्ट है इंस्टॉलेशन की वो क्या है, बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो ये इसके कुछ ड्रॉबैक्स हैं। अब हम देखते हैं कि सोलर सेल बेसिकली यूज़ कहाँ कहाँ होता है, इंपॉर्टेंट यही है uses of solar cell. So ये हमारा यूज़ होता है कैलकुलेटर्स में यूज़ होता है, टॉयज़ में यूज़ होता है, ठीक है, ट्रैफिक सिग्नल्स के लिए ये यूज़ करते हैं, वॉचेज़ में यूज़ होता है, आर्टिफिशियल सैटेलाइट में यूज़ होता है, स्पेस प्रोब्स में, रेडियो में, टीवी सेट में, ठीक है। And it is use to operate water pumps also, ठीक है। सो इसकी यूजेस को, इसके एग्जाम्पल्स को अच्छे से याद रख लेना। क्या क्या है, calculator, toys, traffic signals, watches, artificial satellite, space probes, radio, TV set, and it is used to operate water pumps also. So these are the uses of solar cell. The next comes solar water heater. So we are done with your, uh, we are done with two devices, that is solar cooker and solar cell. So we are left with only one device, that is solar water heater. अब सोलर वाटर हीटर की हम देखते हैं कि ये होता कैसे, दिखता कैसे, इसकी वर्किंग कैसे होती है, ठीक है। In solar water heater a coil of copper tube painted black from outside is सो बेसिकली होता कैसे है, सोलर वाटर हीटर बेसिकली एक कॉइल होती है कॉपर ट्यूब की, जिसको हमने ब्लैक पेंट किया होता है, ठीक है। सो सपोज़ ये अगर वाटर टैंक है हमारा, ये कैसा होता है, ये वाटर टैंक है सपोज। सो इसके साथ हमने अटैच किया होता है solar water heater. Solar water heater कुछ नहीं बल्कि एक कॉइल होता है कॉपर ट्यूब का। सो इसके साथ जो है कॉपर ट्यूब्स जो हैं वो इस तरह से इस पैटर्न में जो होती हैं लगी होती हैं, ठीक है। ये कॉपर ट्यूब होएगी, ठीक है, जिसको ब्लैक पेंट किया होगा, ठीक है, वो इस ट्यूब्स के अंदर से क्या होगा, वाटर फ्लो करेगा, ठीक है। और ब्लैक क्यों पेंट किया, सेम रीज़न कि ज़्यादा हीट एब्जॉर्ब हो सके, ठीक है। और ये आगे फर्दर जो है अटैच होगा किसी टैप के साथ, ठीक है। और यहाँ से फिर जो वाटर फ्लो होगा वो क्या होगा हमारा, hot water. So when cold water from this water tank passes through these tubes, ठीक है, ये ट्यूब्स बेसिकली क्या हो गई होती हैं, इनको छत पे वगैरह लगाया होता है ताकि ये गर्म हो जाएं, ठीक है। जब छत पे लगाया होता है, सोलर एनर्जी में रखा होता है, हीट की वजह से ये पाइप्स जो होती हैं वो क्या हो जाती हैं, गर्म हो जाती हैं, गर्म हो जाती हैं। सो जब वाटर फ्लो करता है इन पाइप्स के थ्रू, जो कि पाइप्स गर्म हो चुकी हैं, तो जब तक ये वाटर जो है पूरा डिस्टेंस ट्रैवल करता है, ये भी क्या हो जाएगा, गर्म हो जाएगा, क्योंकि जो पाइप्स हैं वो गर्म हो गई हैं, ठीक है। सो जब तक ये पूरा डिस्टेंस ट्रैवल करेगा वाटर हॉट हो जाएगा और फिर वो यहाँ से टैप के थ्रू क्या मिलेगा हमें, गर्म पानी मिलेगा, ठीक है। सो इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से है, ये देखो, ये हमारा सोलर वाटर हीटर है जिसको ये वाटर टैंक से कनेक्ट किया है। यहाँ से वाटर जाएगा और ये इसके थ्रू देखो कितना किस तरह का है ये। सो वाटर सोचो आपको जब यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ से इतना ज़्यादा इतनी लंबी इन पाइप से जब पास होता हुआ जाएगा तो ऑटोमेटिकली वो गर्म तो होगा ही, क्योंकि ये पाइप्स तो हैं जो गर्म हो गई हैं, ठीक है। तो जब तक ये पूरा डिस्टेंस ट्रैवल करता वाटर, पानी क्या हो जाएगा, गर्म। और फिर हम इसको आगे फर्दर इसका कनेक्शन देते हैं और फिर क्या होता है, हमें हॉट वाटर मिलता है। सो ये सिंपल ही है किस तरह से हमने कनेक्ट किया और वाटर जब इसके थ्रू पास होगा तो गर्म हो जाएगा। वर्किंग देखते हैं। When water is pass through the copper coil, ये जो है ये कॉइल की शेप में है, ठीक है, copper coil, it will absorb sun's heat rays and become hot, ठीक है। तो जब वो इससे पास होगा तो वो क्या करेगा, सन की हीट रेज को एब्जॉर्ब करेगा, ठीक है, और क्या हो जाएगा, गर्म हो जाएगा। सो इस तरह से हम क्या करते हैं, सोलर वाटर हीटर को हम यूज़ करते हैं, ठीक है। इसकी वर्किंग है, काफ़ी सिंपल है। Solar water heaters are used to supply hot water in big buildings like hotels and hospitals. So इसके यूजेस हैं, ये कहाँ यूज़ होता है, ये यूज़ होता है हमारा टू सप्लाई हॉट वाटर, कहाँ पे, बिग, बिग बिल्डिंग्स पे, जैसे कि होटल्स या फिर हॉस्पिटल्स, ठीक है।
तो ये था हमारा सोलर वाटर हीटर के बारे में, ठीक है। आज के लेक्चर में हमने पूरा सोलर एनर्जी पे किया है क्योंकि ये काफ़ी लेंथी था, ठीक है। सोलर एनर्जी के बारे में देखा हमने, सोलर कांस्टेंट के बारे में देखा हमने, सोलर एनर्जी डिवाइसेस पढ़ी। सो विद दिस हमारा जो सोलर एनर्जी का जो टॉपिक था या फिर आप कह रहे हो नॉन कन्वेंशनल या फिर सोर्सेज ऑफ एनर्जी, हमारा इसी के साथ कंप्लीट होता है। सो, आज के लेक्चर के साथ we are done with your physics portion, ठीक है। और जो पीडीएफ है इसके सोर्सेज ऑफ एनर्जी का, वो आपको आज लेक्चर जब कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आपको थोड़ी देर तक पीडीएफ भी मिल जाएगा इसका, ठीक है। सो आई होप आपको ये टॉपिक भी समझ आ गया होगा, ठीक है। और अगर कोई क्वेरी आती है तो please write down in the comment section. So आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। Thank you.